हेलो दोस्तों, तो पिछले Video के अंदर आप लोगों ने डीम्ड यूनिवर्सिटीज के बारे में जानकारी ली थी और इस Video के अंदर मैं आपको जो चीज बताने जा रहा हूं वो चीज आपके लिए बहुत क्रूशियल है। आपको इस चीज का नॉलेज होना भी बहुत जरूरी है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो और आपको उस कैटेगरी का बेनिफिट कहां कहां मिल सकता है, है ना। जैसे कि मेरे पास में एक स्टूडेंट है और वो कहता है कि सर मेरा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ये रैंक आ रहा है, ओके, और वो कहता है सर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर ये रैंक है तो आप सोचो कि सर 15% कोटा के अंदर एमजीएम इंदौर के अंदर तो सर मेरे को मिल सकता है ना कॉलेज सर, जनरल कैटेगरी से ऊपर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से। तो उस क्वेश्चन से ये समझ में आता है कि उस कैंडिडेट को ये नॉलेज नहीं है कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कहां कहां अप्लाई होगी। एक कैंडिडेट आता है कि sir PWD person with disabilities जो है उससे कैटेगरी से बिलोंग करता हूं मैं, और सर, अ, पीडब्ल्यूडी जो है मैं अगर प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर अगर अप्लाई करना चाहूं अगर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी को मेरे स्टेट के अंदर, तो क्या सर मुझे वहां बेनिफिट मिलेगा क्या उस कैटेगरी का? तो एक ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो आपको इन सभी बातों का पता होना बहुत जरूरी है कि आपकी कैटेगरी का बेनिफिट आपको किस इंस्टीट्यूशन के अंदर मिलेगा और कौन सी वाली काउंसलिंग के अंदर आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। तब तो आप अपनी कैटेगरी के अंदर जो मेंशन किए है ना फॉर्म के अंदर, वो सर्टिफिकेट आपका वहां काम में आएगा। तो बहुत सारे डाउट्स का क्लैरिफिकेशन यहां पर आपके हो जाएंगे और आप अपने आप को लेकर के, अपनी कैटेगरी को लेकर के आप बिल्कुल भी एक क्वेश्चन मार्क जो है दिमाग में नहीं रखोगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आपके सामने कुछ प्रेजेंटेशन दिया है कैटेगरी को, आपको समझाता हूं क्या है वो, ओके। ये देखिए, आपको ये चीज समझ में आ रही होगी कि एमसीसी जो है, मेडिकल काउंसिल कमेटी जो है, ये, ये जो काउंसलिंग कराती है वो किसकी कराती है? 15% ऑल इंडिया कोटा की, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की, लाइक एमएमसी, एलएचएमसी, यूसीएमएस, बीएचयू, एएमयू और डेंटल जो है उसके लिए एमबीबीएस सीट नहीं है, जामिया हमदर्द में डेंटल के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की सीट्स हैं, ओके। एम्स जिपमर वो तो आपको पता ही है एमसीसी करा ही रहा है, और डीम्ड यूनिवर्सिटीज की भी एमसीसी करा ही रहा है। ये पे लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने इसके बारे में बता दिया था, कॉलेज की फीस वगैरह, कम कॉलेजेस वगैरह। अब, अब है मेन इंपॉर्टेंट है कि कैटेगरी क्या है। आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देखो जल्दी से। अब देखिए, अब आपने देखना है कि 15% ऑल इंडिया कोटा पर अगर आप अप्लाई कर रहे हो और आप सोचते हो कि मुझे 15% कोटा से सीट मिलेगी और आप कैंडिडेट किसके हो, ओबीसी के हो। कई बार गूगल क्वेरीज हो चाहे कमेंट्स हो, कई स्टूडेंट ने ये लिखा है कि सर आप ओबीसी की क्यों नहीं बताते, आप ओबीसी की क्यों नहीं बताते। जब रिजल्ट आया था तब, तब मुझे दिखा था कि यार इतने सारे, क्योंकि मुझे इसी से तो मोटिवेशन मिला कि यार कैंडिडेट्स को लिटरली कुछ नहीं पता है कि ओबीसी कैटेगरी का कोई वैल्यू ही नहीं है 15% ऑल इंडिया कोटा के अंदर, ऐसी कोई कैटेगरी ही नहीं है, वो ऑफर ही नहीं करते सीट ओबीसी कैंडिडेट को।
समझ में आया कि नहीं आया? इसलिए ओबीसी नहीं होता वहां पे, वहां पे होता है अनरिजर्व्ड कैटेगरी, यूआर होता है। इसलिए हमेशा क्लोजिंग रैंक जो आती है वो यूआर के नाम से आती है, 15% ऑल इंडिया कोटा की। तब मैं उनको लिखता था नीचे कि अरे स्टेट के अंदर होता है, फिर उनको समझ में नहीं आता सर स्टेट में होता है, ऑल इंडिया में क्यों नहीं हो सकता, कैटेगरी तो कैटेगरी होती है। तो इन सभी क्वेश्चंस कंफ्यूजन के आंसर आपके यहाँ दूर हो जाएंगे। तो ये देखिए उन सभी कंफ्यूजन के answer. SC category 15% all India quota की सीट्स है। मान लो कि आपके पास में एक इमेजिन करते हैं कि एक स्टेट है, जैसे राजस्थान के अंदर आप मान लेते हैं कि 100 सीट्स है, total medical colleges government colleges में 100 सीट्स है, तो इसकी 15% यानी कि कितने सीट्स, 15% सीट्स का मतलब फिफ्टीन, 15 सीट्स जो है वो ऑल इंडिया कोटा से भरी जाएगी। अब आप राजस्थान के डिफरेंट डिफरेंट Medical Colleges के आप 15% यानी कि 15 सीट्स के अंदर एग्जाम्पल में अगर आप जाना चाहते हैं यहां पर, तो आपको वहां रिजर्वेशन जो मिलेगा ओनली एससी कैंडिडेट को इस 15 सीट का 15% सीट जितना भी एक्स वैल्यू आएगा वहां पर एससी कैंडिडेट जा सकते हैं, वो रिजर्व है। और इन 15 सीट्स में से 7.5% सीट एसटी कैंडिडेट की रिजर्व्ड है। तो फिर बाकी बचा हुआ जो 77.5% ऑफ 15 सीट्स जो है वो बाकी सभी कैटेगरीज के लिए है, वहां सब एक ही कैटेगरी में आ गए। यानी कि यहाँ कैटेगरी नाम कौन है, ओनली एससी एंड एसटी। मतलब रिजर्वेशन, टोटल रिजर्वेशन कितना है, 22.5% रिजर्वेशन है 15 सीट का, और बाकी बचा हुआ 77.5% 15 सीट का रिजर्वेशन किसके लिए है, जो भी कैटेगरी बच गई, अब वो चाहे ईडब्ल्यूएस हो, चाहे फलाना हो, चाहे ढिमका हो, कुछ भी हो, वो सब किसमें काउंट होंगे, जनरल में काउंट होंगे 15% ऑल इंडिया कोटा के लिए। तो फिर आपका वो ओबीसी जो कह रहे थे ना आप, वो यहाँ पे नहीं आएगा। There is no OBC in 15% all India quota seats. Got it? Now यहाँ पे देखिए एक कैटेगरी और है जिसका रिजर्वेशन और होता है 15 सीट्स के ऊपर, वो, वो है 5% रिजर्वेशन होता है, किसका, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का होता है, है ना, person with disabilities, physically handicapped का। अब ये हॉरिजॉन्टल लिखा है, यानी कि 15 सीट के ऊपर 5% नहीं है। एक्चुअली ये 5% पता है किस पर होता है, यानी कि एससी कैंडिडेट है और वो पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करता है। कौन है, एससी कैंडिडेट है और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है, फिजिकली हैंडीकैप्ड है। तो फिर इस 15 सीट का ये 15% का जो एक्स वैल्यू आएगा, जो भी सीट्स आएंगी उस एक्स सीट का 5% सीट जो है वो किसका है, रिजर्व्ड पीडब्ल्यूडी का है। मतलब कि हर कैटेगरी का 5% रिजर्वेशन का हकदार कौन है, फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन है, उसको बोलते हैं horizontal reservation, okay, within individual categories. तो इसमें पीडब्ल्यूडी जो है वो ओनली एससी और एसटी और अनरिजर्व कैटेगरी में 77.5% लगाने के बाद में जो सीट्स आएंगी वाई सीट्स, उन वाई का पांच परसेंट रिजर्वेशन किसका है? फिजिकली हैंडीकैप्ड का है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि फिजिकली हैंडीकैप्ड जो है वो कहां पर अप्लाई कर सकते हैं। कई बार दिमाग में होता है कि फिजिकली हैंडीकैप्ड पांच परसेंट लिखा है तो इसका मतलब डायरेक्टली पंद्रह, पंद्रह सीट का पांच परसेंट लगा बैठते हैं लोग। नहीं, वो देखना पड़ता है कि पीडब्ल्यूडी किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, एससी से है या एसटी से है। ओके, तो इस इंडिविजुअल कैटेगरी का पांच परसेंट अप्लाई होगा, याद रहेगा आपको ये। इस तरीके से फिफ्टीन परसेंट का केस खत्म हुआ। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की बातें करेंगे। तो देखो इसमें मैंने इंस्टीट्यूशन तो आपको बता ही दिए हैं। एम्स एंड जिपमर की अगर बात करें तो याद रखिए, चाहे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज यहां जितनी भी लिखी हैं, चाहे एम्स और जिपमर हो, उनमें ये जो नीचे की तरफ में ब्लैक से लिखा गया है वही रिजर्वेशन अप्लाई होता है। देखिए क्या होता है, ईडब्ल्यूएस अब यहां पर रोल है। आप कहते हो ना हमारे पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है तो हमें कहां बेनिफिट मिलेगा, तो आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में और एम्स और जिपमर में बेनिफिट मिलेगा। कितना? टोटल नंबर ऑफ सीट्स का टेन परसेंट ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी सत्ताईस परसेंट है ही, एससी के अंदर पंद्रह परसेंट है, एसटी सात पॉइंट पांच परसेंट है और पीडब्ल्यूडी पांच परसेंट। अगेन क्या लिखा है, हॉरिजॉन्टल, समझ रहे हो? अगर मान लो एम्स जिपमर में टोटल सीट्स में ओबीसी का सत्ताईस परसेंट का अगर एक्स वैल्यू आता है सीट का, तो उस एक्स का पांच परसेंट पीडब्ल्यूडी होगा, अगर पीडब्ल्यूडी वाला कैंडिडेट किसका है, ओबीसी का है। तो इसी तरीके से अगर पीडब्ल्यूडी एससी कैटेगरी का है तो फिर वो अगेन उसकी जो सीट्स होंगी उनका पांच परसेंट ये बेनिफिट ले सकता है। Got it? तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का यहां पे कोई रोल नहीं है। तो जो स्टूडेंट बहुत ज्यादा क्वेश्चन कर रहे थे कि सर हमको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है बेनिफिट मिल जाएगा क्या फिफ्टीन परसेंट में, नो। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एम्स जिपमर में मिलेगा क्या? यस। कितना? टेन परसेंट रिजर्वेशन है। ये बहुत अच्छी बात, ठीक है जी। तो I think यहाँ पे डाउट क्लियर हो गया होगा आपका। नेक्स्ट, डीम्ड यूनिवर्सिटीज में जो जाना चाहते हो वहां पे कोई रिजर्वेशन नहीं है भाई साहब, कोई एससी एसटी ओबीसी कोई चीज नहीं चलती वहां पे, सब एक ही कैटेगरी में माने जाते हैं। और वो कौन सी कैटेगरी है? जनरल कैटेगरी, सब एक समान है वहां पर, ठीक है। और वहां पर जो रिजर्वेशन होता है उसमें से कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज ऐसी होती हैं, कुछ ही होती हैं जो दो तरीके के रिजर्वेशन देती है, है ना, और वो भी अलग-अलग यूनिवर्सिटीज, अलग-अलग कॉलेज, है ना। तो उसमें से कोई एक या दो कॉलेज ऐसे हैं जो मुस्लिम माइनॉरिटीज के लिए रिजर्वेशन रखते हैं। तो मुस्लिम माइनॉरिटीज के जो मुस्लिम्स जो है उनके लिए वहां पर रिजर्वेशन मिलता है, और वो रिजर्वेशन कितना परसेंटेज होता है वो वहां खुद डिसाइड करते हैं, क्योंकि वो ट्रस्ट के कॉलेजेस होते हैं। यहाँ पर जैन माइनॉरिटी जो होते हैं, तो जैन ट्रस्ट के जो कॉलेजेस हैं उनमें जैन माइनॉरिटी जो है उन जैन कैंडिडेट को वहां पर एक रिजर्वेशन होता है, स्पेशल रिजर्वेशन होता है डीम्ड यूनिवर्सिटीज के अंदर। बाकी आप देखेंगे कि इन जनरल कैटेगरी के अंदर जो स्टूडेंट, जो भी कैंडिडेट आता है, चाहे एससी हो एसटी हो, 85% सीट्स होती है उनके लिए। उन 85% के अंदर कुछ ही इंस्टीट्यूट के अंदर मुस्लिम और जैन अलग अलग कॉलेजेस में, एक ही कॉलेजेस में नहीं, कोई एक कॉलेज ऐसा होगा जिसमें जैन माइनॉरिटी के लिए कोटा है, कोई एक अलग और कॉलेज होगा जिसमें मुस्लिम माइनॉरिटी को कोटा है, ऐसे कुछ ही है, सभी में नहीं है। ओके, लेकिन आप कहोगे सर 15% कहाँ गया? तो सभी कॉलेजेस के अंदर एक एनआरआई कोटा होता है 15% सीट का, जहां पे एनआरआई कैंडिडेट आ सकता है। ओके, अगर ये कैंडिडेट नहीं आते, ये सीट खाली रह जाती है, तो ये ट्रांसफर हो जाती है किधर? इधर जनरल कैटेगरी के अंदर ट्रांसफर हो जाती है। ये डीम्ड के लिए बातें हैं, कैटेगरी के लिए, करेक्ट। अब आप बोलोगे सर इनमें अगर कोई कैंडिडेट नहीं आता है तो फिर कहां जाता है? पीडब्ल्यूडी में अगर मान लो कोई कैंडिडेट नहीं आया, इन कैंडिडेट को नहीं भरा, तो वो किसमें, जहां भी सीट खाली होती है वो जनरल के अंदर शिफ्ट हो जाती है। किसमें शिफ्ट हो जाती है? जनरल के अंदर, वो सीट जनरल कैंडिडेट को मिल जाती है। तो ये I think MCC का जो काउंसलिंग है उसमें क्या क्या रिजर्वेशन रहेगा ये आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है सर, स्टेट के लिए कुछ बताएं। सर स्टेट काउंसलिंग बॉडीज जो हैं, जो स्टेट अथॉरिटी काउंसलिंग कराती है, तो वहां पर कोई बेनिफिट है क्या? तो वहां पर क्या बेनिफिट है वो देखिए नेक्स्ट स्लाइड के अंदर, और स्क्रीनशॉट ले लो उसका। ये देखिए स्टेट, स्टेट के लिए आप देखें गवर्नमेंट Medical Colleges जो 85% स्टेट कोटा रखता है उनका, और, और जो भी स्टेट के अंदर जितने भी प्राइवेट Medical Colleges है हर स्टेट के, उनकी सभी सीट्स, यानी कि वहां 85% सीट नहीं है, उनकी सभी सीट्स यानी कि all seats, all seats private Medical Colleges की, उनको सबको काउंट कर ले। भाई गवर्नमेंट मेडिकल में 15% तो ले गया ना ऑल इंडिया, पीछे जो 85% स्टेट कोटा की जो सीट्स है, स्टेट कोटा सीट्स उनको, और प्राइवेट Medical College में तो कोई 15% लगता नहीं है, 100% जितनी भी सीट्स है उनको मिला लो, वो जो सीट्स है उन पर ये कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन अप्लाई होता है, जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के अंदर अप्लाई हो रहा था। क्या देखिए यहाँ पे ईडब्ल्यूएस 10 है, वही 27, वही एससी में 15, वही एसटी में 7.5% और वही हॉरिजॉन्टल पीडब्ल्यूडी 5%, मतलब सेम जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एम्स जिपमर में लग रहा था वो स्टेट काउंसलिंग बॉडी अपने 85% कोटा की जो सीट है उनपे और प्राइवेट Medical Colleges की ऑल सीट्स है उनपे ये रिजर्वेशन अप्लाई करती है। तो आपको प्राइवेट Medical College में जा रहे हो, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हो तो आपको फायदा मिलेगा। जो ये क्वेश्चन है ना वो यहाँ पे क्लियर हो रहे हैं आप लोगों के। नेक्स्ट यहाँ पे देखो, एक मैंने एक पॉइंट ऐड किया है कि इन दो टाइप्स के सीट में एक स्पेशल टाइप का एक रिजर्वेशन होता है, ये होता है स्पेशल कास्ट रिजर्वेशन, है ना। तो स्पेशल कास्ट का एक कोटा होता है, जैसे कि गुजर का कोटा होता है राजस्थान के अंदर, ऐसे महाराष्ट्र के अंदर भी स्पेशल कास्ट कोटा, कोटा होता है, उसको बोलते हैं स्पेशल बैकवर्ड क्लासेस एसबीसी, है ना। तो ऐसे और स्टेट्स के अंदर तमिलनाडु में, जैसे कर्नाटका में, अदर अदर एक डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट कास्ट के डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज होते हैं, वो बेनिफिट ले सकते हैं, वो वहां पे रिस्पेक्टिव your caste आप उनका पता कर लीजिएगा। ओके, तो इस तरीके से स्टेट काउंसलिंग बॉडी का भी आपको समझ में आ गया कि क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा। और एक पॉइंट लास्ट में मेंशन किया वो देखिए, ये है ओपन स्टेट्स। तेरह ऐसे स्टेट्स हैं जो, जैसे राजस्थान हो गया मान लो, राजस्थान क्या करता है कि उसके प्राइवेट Medical Colleges की बात चल रही है, ओनली प्राइवेट Medical Colleges की जो सीट्स होती हैं उन सीट्स पर वो कुछ सीट्स जो होता है वो कहता है कि राजस्थान के कैंडिडेट के अलावा हमने कुछ सीट रिजर्व कर रखी है और उस सीट पर बाहर के स्टेट का कोई भी कैंडिडेट आ सकता है उस स्टेट के अंदर। ओके, जैसे राजस्थान वाले को जाना है कि यार कम फीस का, मैंने लास्ट में वीडियो बनाया था, लास्ट में मैंने बोला था कि कम फीस वाले स्टेट जो है, तो फिर राजस्थान वाला कैंडिडेट जाना चाहता है कहाँ, कर्नाटका। तो वो कर्नाटका में तब जाएगा ना, तब कर्नाटका के प्राइवेट Medical Colleges में से कोई प्राइवेट Medical College अपनी सीट में से कुछ नंबर ऑफ सीट्स बाहर के स्टेट वालों को आने दे, तभी जाओगे ना, या फिर ऐसे ही चले जाओगे। तो ऐसे तेरह स्टेट्स हैं जो आपको दूसरे स्टेट से इनविटेशन दे देते हैं कि भाई आ जाइए हमारे स्टेट के अंदर प्राइवेट Medical College में, यहाँ पे आप एमबीबीएस करिए, बीडीएस करिए। ओके, तो फिर इस कंडीशन में क्या होगा, तो इस कंडीशन के अंदर वो चाहे कोई कैटेगरी का हो, चाहे वो एससी का हो, ओबीसी हो, पीडब्ल्यूडी हो, चाहे कोई भी कैंडिडेट हो, वो एससी एसटी ओबीसी, उसको कैसे ट्रीट करते हैं वहां पे, वहां पर उसको जनरल कैंडिडेट की तरह ट्रीट करेंगे, उसका कोई सर्टिफिकेट का वैल्यू नहीं है, आप एज ए जनरल वहां पे पेश होगे। ओके, और जो बाकी सीट उनकी स्टेट की खुद की रह गई है, उन स्टेट्स की सीट के ऊपर ये सारा का सारा अप्लाई होता है। इसका मतलब ये कैटेगरी जो है वो अपने स्टेट वाला, डोमिसाइल वाला ही प्राइवेट Medical College जो है उस पर ही अप्लाई होगा। आप अगर कर्नाटका जा रहे हो राजस्थान वाले, तो आपके ये कैटेगरी, ये बेनिफिट आपको वहां नहीं मिलते, आप वहां ओपन कैटेगरी हो, जनरल कैटेगरी है, करेक्ट। ये भी बात आपको ध्यान रखनी होगी, इसलिए मैंने लिखा है will treat as general category candidate in other states. Okay, उनको बोलते हैं ओपन स्टेट्स, करेक्ट हो या नहीं है। तो इस तरीके से आपको ये सारे कैटेगरी के डाउट समझ में आ गए होंगे। एक लास्ट बात बताता हूं, वो है एएमयू के लिए। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन पूछते हैं मुझे कि सर एएमयू के अंदर हंड्रेड परसेंट अगर सीट्स हैं तो उसमें रिजर्वेशन क्या रहता होगा। तो देखो, एएमयू के अंदर पचास परसेंट सीट तो ऑल इंडिया कोटा से, हर ऑल इंडिया से कैंडिडेट आ सकते हैं। अगर सौ सीट है तो पचास सीट के ऊपर ये जा सकते हैं। और उन पचास सीट जो मान लो सौ सीट है एएमयू में, मान लो एएमयू के अंदर सौ सीट्स हैं तो सौ के अंदर पचास सीट्स और इधर पचास सीट्स होंगी, ओके, तो 50 सीट्स जो है उसके अंदर ये सारे कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन अप्लाइड होंगे जो अभी थे ना आपके ईडब्ल्यूएस है ना, ओबीसी, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, ये सारे के सारे जो हैं वो क्या होंगे, अप्लाई होंगे अपने रेस्पेक्टिव परसेंटेज के अंदर 50 सीट्स के ऊपर। एग्जाम्पल लेते हैं तो, है ना। और बाकी जो 50% बच गया है उसके ऊपर रिजर्वेशन अप्लाइड नहीं होगा, नॉट अप्लाइड। कौन सा? Category wise reservation. इन 50 सीट के ऊपर कोई कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन नहीं है। तो फिर आप कहोगे सर उन 50 सीट को कौन भरेगा? तो उनको भरेगा भाई साहब जो एएमयू से 9, 10th, 11 उनकी स्कूल से जिन्होंने वहां से पढ़ाई करी है, उनको बोलते हैं इंस्टीट्यूशनल कोटा या इंटरनल कोटा। तो वहीं के लोग वहीं पर ही पढ़ेंगे 50% सीट पे, और बाहर से लोग आएंगे और वो उनके अंदर लोग आएंगे तो वो अपनी कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन को अप्लाई करते हुए आएंगे। जैसा सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में था, जैसा स्टेट के अंदर था, वैसा ही पैटर्न रिजर्वेशन का इन पर लगेगा। करेक्ट? तो इस तरीके के बहुत सारे डाउट्स जो है, मुझे लगता है कि अब आपके दिमाग में कोई भी डाउट नहीं रहा होगा कि सर हमें हमारे कैटेगरी का बेनिफिट कहां कहां मिल सकता है। तो ये डाउट आप क्लियर रखिए और काउंसलिंग को बहुत अच्छी तरीके से करिए। और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है, मानता हूं कि थोड़ा सा डिले हो रहा है, उसके अंदर जो है पोस्टपोन कर दिया गया है, लेकिन वापस स्टार्ट हो जाएगा। अच्छे से रजिस्ट्रेशन करिए और बहुत अच्छी तरीके से काउंसलिंग करिए और बहुत अच्छे Medical College में जाइए और मजे से लाइफ जीजिए। और कोई डाउट हो, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम हो तो हमें लिखिएगा, हम उसको सॉल्व करने के लिए आपके लिए तत्पर हैं। Thank you.